तो नमस्ती दोस्तों स्वागत है आपका हमारे नए ने मीनी व्लॉग में तो भई आज थी एक गिक, तो सबसे पहले हमने निकाल लिया अपना गैटार हमने का थूड़ी साफ सफाई हो जाए तो हमने अपने गटार को निकाला उसको प्यार से पोच पोच के चमका दिया एक दम और अपती बारी पैकिंग की तो हमने निकाल लिया अपना बैग और साथी साथ कुछ जरुरत का समान जैसे कि गटार स्टैंड, ये स्ट्रैप, एक गटार केबल और एक केपो भी जो कभी कभी यूज़ करते हैं सारा समान इकटा करने के बाद अब बारी ये पैकिंग की तो चलो एक एक करके समान रखते हैं तो भाई जब बारी आई केबल की तो हमने सोचा कि महत्वपूर ग्यान आपके समख से साजा कर लिया जाए कि एक केबल को रोल कैसे करते हैं आओ देखे सही तरीका भाई हो जब हम इस तरह से गिटार केबल को रोल करते हैं तो हमारी केबल कभी उलचती नहीं और नहीं कभी खराब होती है तो इससे गेबल की लाइफ बढ़ जाती है अब इतना सारा ग्यान बाटने के बाद हमने कहा थोड़ा तयार बैर हो लिया जाए क्योंकि गिग में जाना है तो थोड़ा प्रेजिटिबल होना बढ़ता है भाई तो भाई जब हम मेकप वेकप करके एकदम परफ्यूम लगा के घर से निकलने की कगार पर आगए तो हमें पता लगता है कि वहाँ अकोस्टिक गिटार नहीं इलेक्ट्रिक गिटार ले जाना है तो हमने अपना इलेक्ट्रिक गिटार निकाला फिर उसे साफ किया एकदम चमकाया कि वो भी थोड़ा सा सुन्दर दिखे तो इतना सब करते हुए हमारी शकल होगी भाई भूट जैसी और उसी शकल के साथ हम घर से बाहर निकल रहे थे तो हमने देखा भाई तुम्हा भाई लग रहा एकदम हीरो नजर न लग जाए इसलिए काला चश्मा भी लगा लिया विन्यों भी पहुँचते पहुचते भाई हमने फिर से भूत लेकिन वहाँ पहुचके हमने देखा क्या हम खुशी से बोरा ही जाते फिर पता लगा है हम आये लिया नहीं चलो बाई